सर ये जो हम लोगों में अमेंडमेंट लाया है इसका भुक्सत बहुत बहुत हमने बोलूगा सर अर्बिट्रेशन एक के भारत 36 में सर इस बात का प्रावधान है कि कोई आर्बिट्रेशन अवार्ट सेटर साइड हो जाएगा अगर वो पॉप्लिक पॉलिशी के घिनाफ होग पॉप्लिक पॉलिशी के घिलाफत किसको माना जाएगा जो करॉप्शन फ्रोड से प्रभावित होगा ये स्टेट बात है अब सर हम लोगों ने सक्शन 36 में एक बात का प्रावधान था सर इससे प्रावधान था सर कि आप सीधा इसके नहीं होगा कोई क्यालेंज करेगा ज के सचन 36 का प्रोविजन था सर आज के दिर हम यही कह रहे हैं अगर किसी अवार्ड को चैलेंग दिया गया और अगर प्राइमा फेश्याई प्रोड ने पाया कि ये फ्रॉड और करॉप्शन से प्रभावित है तो प्रोड इसके करेगा सर हमें एक बास हमें नहीं आती है करफशन के नाम पर इनको प्रशानी क्यों होती है क्या भारफ में ऐसे आवार्ड दिये जाएं जो करफशन के प्रभावित हैं जहां सीडिया इजिन पर ही चल वही है और ऐसे लोग कोलिउसिव एक्रिमेंट के दौरा अवार्ड लेकर टैक्स बेर के पैसे लोग लूट के लए ले जाएं अवार्ड में यहीं तक हूं काम कर रहें कि प्राइमाफेशी का मतलब क्या होता है तो कोट में साथ सब कहा है कि प्राइमाफेशी केस does not mean prove to the hill but a case which can be sent to be established if the evidence led in the support is to be believed सर हमें एक नी बताया जाए हमें सर एक नी बताया जाए अगर ऐसे मामले में नाच्छरल प्रिसोर्स को नुता दिया घाँ उनकी सर्कार में आए उनकी सर्कार में डात Yes सर नच्चोंडिसोर्सेग पराइशन मैं हमस्पे कहना चाहूंगा जर सर शुमी वोड्रा अक्षान में देराथ वह उनके समय में उसे बता और या रहखी नहीं की गई यास सब औहींupport करना नहीं लूँगा नेकिन वो लोग बाहर में जाकर उसको इंफोर्स कर रहे हैं और जारों पर रुटे दो हमारे क्लेम पर तो पहले तो करप्शन से अग्रीमेंट करो पर अब संसे नाच्रल रिसोर्स को उस समय की सरकार कुछ ताम करती रही है हमारी सरकार आई सारी गरबड़ी पकड़ी आज इंटारी हो रही है अब वो क्या कर रहे हैं कि हमको पूरा पैसा भी दो और एक इंवेस्टर अमेरिका में एक इंवेस्टर बागी जगा कानून से भारत के आर्बिट्रेशन के एककुसिञान को मजबूत कर रहे हैं इमानदार कर रहे हैं उनको परशानी हो रही है और हम चाहते हैं वो परिशान हो क्योंकि नरेत बोधी की सहकार पिमांदारी से चलेगी इसी दिए सब हम लोगों ने ये कादू के लेगी कोश्ट ने अब सर जो बात कुंदोकित मिस्वर ने बताई ये सारा कुछ स्टे के लिए है अगर वो जीत गए तो सेंटर साइड हो जाएगा लेकिन सर इस सदन को एक बात समझना पड़ेगा भारत एक आजाद मुल्क है एक आजाद मुल्क में क्या कुछ व्यापारी अपने सिस्टत को एद्यूज कर नैचरल डिसोर्स लेगे कॉलिशिक कॉंट्राइट करेंगे अब बाहर जाके इंफ्वर्स करेंगे अब हजायों क्रोल मागेंगे उसको रोकने का एक जरिया इसकान में ला रहा है इससे क्यों परिशाबी हो रही है एक किसी ऐबात है सर इसने सर यह बिल्कुल हम चाते है भारत आर्चरल का बना सेंटर बने हम रिफॉर्म किया है कानूनसे नहीं हम आर्बिट्रेशर काउंसिल को आट्रॉन्बी दे रहे हैं जो सुप्रिम को निजाज है हेडिक करेंगे तो यही तो सिप्र कानून है सर और सर हम कहना चाहते हैं हमने आटनेस इसलिए लाया कि हमें भारत के टैक्सपेर का पैसा बचा रहा था जो इंफोर्स कर रहे थे और इसलिए यह एक नैस्टेल कंपेलिंग निसेसरी है सर इस बिल है इसलिए यह गिल्कुल वैधानिक है और मैं आप से आगरा करूंगा इसे क्रिपा कर पारिद करने करेंगे देंगे